हलो दोस्तों नमस्ते आप देख रहे हैं इन्फो एवन चैनल इसमें हम आज बात करेंगे एंसीडी के बारे में एंसीडी का रिजिस्टेशन और उसका लॉगिंग का प्रोसेस उसमें बहुत सारे प्रोब्लम क्रियेट होते थे तो सबसे पहले देखो हमारी ये टैबलेट की स्टीन है आपको जो प्रोवाइट की हो आए वो स्टीन टैबलेट तो ये उसका स्टीन उसका बोल्ड वर्जिन है उसको हम अनिंस्टॉल करेंगे तो उस पर पूश करके रखेंगे और अनिंस्टॉल पर क्लिक करेंगे ओके तो वो पॉराना वाला जो था, वो अभी uninstall हो गया है, तो इसके बाद हम जाएंगे playstore में, playstore में नया वाला version है, उससे हम इंस्टाल करेंगे तो हम जाते है playstore में, ठीके playstore में जाएंगे, playstore में जाने के बाद वहाँ पर हम लिखेंगे ncd, एंसीडी के बाद लिखने के बाद यह हमारा एप्लिकेशन नया वाला 2.61 इसका जो वर्जन है 2.61 है तो उसे हम इंस्टॉल करेंगे देखो यह वाला ठीक है तो हम उसे इंस्टॉल करेंगे इंस्टॉल होने के बाद ओपन वाला अप्शन जो है वो एक्टिविट हो हएं ठीक है तो इसका जो पसवर्ड हम सेट करेंगे और उसके बाद हम लौगीं करेंगे तो यह अब हो रहा है ठीक है इसको चलो हो गया अभि इसको तो उपन करेंगे, उपन करने के बाद इसको allow करना है, allow, allow, allow करना है, फिर उसके बाद time or date, ठीक है, correct, तो ये वाला home screen उसका NCD का, ठीक है, तो आज हम NCD का जो reset करने का है, password बूल करेंगे, तो यहाँ पर हम state select करेंगे, language select करेंगे, ठीक है, उसके बाद NM ID डालेंगे, तो ये सारा बहुत सारा problem था, तो अभी solve किया हुआ है, इस application में, तो हम password reset करेंगे, पासवर्ड डालने के लिए, minimum 8 character होना जरूरी है, 8 character होना बहुत जरूरी है, उसमें से 1 capital letter और एक sign और एक number होना चाहिए, तो above 8, between 15 characters होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखो ही है, ह नया वाला application है, हमें download किया अभी, तो सबसे पहले हमें state select करना है, तो हम state पर click करेंगे, हम जिस state में रहते हैं, वो select करेंगे, उसके पाद language select करेंगे, language के पाद हमारा user ID, जो हमें provide किया होगा है, वो डालेंगे, उसके बाद mobile number डालेंगे, और reset password पर click करेंगे, देखो यहा यहां पर हम reset पर click करेंगे, reset करने के बाद आपको एक one time password आएंगा अपने mobile के number पर, mobile number पर, ठीक है, यहां पर ANM ID automatically will be display on screen, और उसके बाद OTP यहां पर डालना है, और उसके बाद हमारा जो नया password है, वो डालेंगे, 8 character का होना जरूरी है, उसमें से एक character जो है, वो capital और दू to 50 होना चाहिए, ठीक है, तो यहां पर हम login करेंगे अभी, नया password आ लेंगे, login करेंगे, reset हो गया है, उसके बाद authentication pin यहां पर enter करना होगा, वो 4 digit का होगा, जो आपको provide किया हो है, वो शायद 0011 या कुछ भी हो सकता है, तो वो enter करना जरूरी है, यहां पर अगर हम enter करेंगे, यहां पर home screen हमारा display होंगा, यहां पर distinct और यहां पर A&M ID और उपर जहां पर वो 3 dot दिख रहे हैं, वहां पर click करना है हमें, तो उसके बाद वहां पर click करने के बाद हमारा जो profile है, dashboard है, वो list में से हम select करके वहां पर देख सकते हैं, हमारा यह profile है, वहां पर हमारा नाम, ID, user ID यहां पर display होंगा, उसके बाद यहां पर 3 dot है, वहां पर click करेंगे, तो dashboard open होगा, ठीक है, list में से हम dashboard select करेंगे, और यह dashboard हमारा target क्या है, enroll कितने हुए है, तो यह सारी जानकरी यहां पर display होंगी, ठीक है, तो यह है, यह ऐसा process है, नए application का, अगर आप इस channel पर नए है, तो subscribe करना नहीं भूलना, ठीक है, subscribe जरूर करना हो रहे है, एक like तो बनता है, एक like करके subscribe करना जरूरी, ओके